So dear students, आज हम chapter number 12, understanding the map को समझने वाले हैं. Hello dear students and parents, यह वीडियो देखने से पहले यह आपसे एक request है, अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, तो please इसको like कीजिए, जीचे comment कीजिए, और हमारी चैनल को subscribe कीजिए अगर आप नए हैं, और साथी साथ bell icon दबाना भूलिएगा नहीं, अब आप अपनी वीडियो देख सकत हैं, काफी interesting chapter है, because आज maps तो आपने देखे होंगे, पर map के बारे में थोरा detail में समझने को मिलने वाला है, तो यह जो पहले दो पईजी साब की यह chapter के हम यह समझेंगे, सबसे पहले हम पहला paragraph, हम एक एक paragraph को अच्छे से समझेंगे, so let's start reading this paragraph, उसमें लिखा है, Tourists visit different tourist destinations of Gujarat, like Somnat, Tuarka, Tarnetar, Ambaji, Dodo, Saputara, in spite of being unknown with the geographical areas of tourist destinations, they can reach the destination very easily. आपको पता है कि आप लोग कितना घूमते हो, चुट्टियों में आजकल लोग गाड़ी लेके, बस में, ट्रेन में, काफी सारी जगाओं पर घूमने जाते हैं, अब दीरी दीरी इंडिया में जो changes आ रहे हैं, काफी सारी घूमने वाली जगाएं develop हो रही हैं, जैसे कोई दिले से, मॉंबई से आया, अगर गुजरात में गूमने आता है, तो आसानी सो उस जगा पे पहुंच पाता है, उसका reason आपको बताएं क्यों, सोचो, आँ, उनके पास है map, मतब आजकल तो सब लोग mobile में Google map ही use कर लेते हैं, गारी में, mobile में, और फटाक से वहां पर पहुं इंसे टेकनोलोजी, you can reach any place in the world with the help of GPS, GPS का मतलब होता है, global positioning system, ये एक device होता है, क्या होता है, एक ऐसा device, जो car में, अकसर तो सभी के mobile में ये होता है, mobile में चिप जैसा होता है, और car में ऐसे डबी जैसा होता है, तो ये GPS device, जिसका हम उपयोग करते हैं, navigation करने के लिए, maps को, आ आपने globe देखा होगा ये, globe is a model of the earth, right, अगर earth की आपको important study करनी है, तो globe आपके पास अवस्य होना चाहिए, क्योंकि इसके उपर continent, country, state, district, taluka, city, और कोई भी village of the earth इसके उपर आराम से locate करके कि किसी को भी समझा सकते है, so ये एक काफी important चीज है, earth को समझने के लिए, आगे क जो ये, हम लोग हाँ, जो word यूज करते है, map, उसको actually में हिंदी में कहते है, नक्षा, आप यहाँ पर पढ़ सकते हो, गुजरात, बुलेख, नक्षा, ये जो लिखा है, word नक्षा, नक्षा मतलब गुजरातीम में बोलिये अचे, नक्षो, हिंदी में बोलते है, नक्षा, और इंग्डिस में बोलते है, map, actually में, map word is derived from the latin word, mapamundi, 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 whatever you say, mapamundi मतलब ये map है, it is a piece of the cloth that can be held in the hand, हम हाथो में एक कपड़ा, एक कपड़े का टुकड़ा ये paper का टुकड़ा ले सकते हैं, इस तरीके से, जिसके उपर, जिस जगा पर गोंगते हैं, उसका पू paper के उपर, जैसे यहाँ पर draw किया जा रहा, एक map, इसी तरीके से map को draw किया जता है, printer के उपर, पहले उसको study करते हैं, फिर print करते हैं, ताकि इतने बड़े earth का पूरा area है, छोटे से paper के टुकड़े के अंदर, दिखा सकें, ताकि कोई भी person को कही पर जाना हो, तो, वह map का इ जिसमें, all types of maps, छोटी-छोटी details आपको map की मिलेगी, हम जो map देखते हैं, कई पर लटका हुआ, वह general map होता है, जिसमें, ज्यादा details नहीं होती है, but atlas is a collection of maps, showing various details of the earth, or its larger part, earth के हरे, हरे continent, state, कोई भी राज, कोई भी city, कोई भी country के बारे में जाना हो, तो, आपको atlas खरीद details होती है, सबी जगा के बारे में, complete details of any concerned region can be known by the map, map shows important details of various regions, like physical details, जैसे के mountain, plateau, plain, river, lake, इस सारी चीज़ों के जानकारी आपको atlas के अंदर मिलेगी, अगर मैं cultural चीज़ों के बारे में बात करो, जिसके transportation, industries, farming, irrigation, इस सारी चीज़, आप यह अगर book खरीद होगे, और book को open करके कभी देखोगे, शान्ती से, तो आपको यह सारी चीज़े अंदर atlas में मिलेगी, ओप आपको atlas book क्या है, वो समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ेंगे हम types of map, काफी important topic है यह chapter का, generally दो type के map होते है बच्चों, एक होता है thematic map, और दूसरा होता है scale based map, अब आपको समझना पड़ेगा, यह सब क्या है, शुरुआत करते हम सबसे पहले map पे, उसे बोलते है thematic map, search type of maps are prepared according to the requirement of the necessary details, जैसे इंडिया की map के requirement थी, जैसे यहाँ पर color करिया किया गया है, population की density कितनी कहां पर है, उसके according map बने आ गया है, यहाँ पर इंडिया का कितना literacy rate है, वो जाने के लि मिलेंगे, आईए आपको दिखाता हूँ, यह वाला बचो natural map है, और यह वाला है cultural map, आप जड़ा देखिए, natural map में आपको काफी सारे details दिखाई गई है, और cultural map में सिर्फ कौन से जगह पर कौन से culture चल रहा है, वो सिर्फ showcase किया गया है, ओप आप यह difference समझ गया होंगे, scale-based maps displays natural landforms, जैसे कि mountains, plateaus, plains, rivers, oceans, आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर यह नदन प्लेंज, desert, himalian range, एक ऐसा map है यह बाजू में, जहां पर आपको vegetation, wildlife, forest, minerals, etc, काफी सारी चीज़े जान सकते हैं, यह एक map है natural vegetation का, यहां पर आप देख सकते हैं, ज्यादा तर जो dark green है, himalian vegetation है, यह वाले है, यह टाइडल, यहां पर काफी टाइडल साते हैं, मतलब के tsunami आती है, ऐसी जगह है, वैसे forest है, यह जो color है, tropical evergreen forest है, tropical deciduous forest है, यहां पर यह जो map है, middle वाला, वो information देता है, various types of animals, जैसे गुजरात में हमारे यहां, एशियाटिक लाइन बसते हैं, गीर मे अगर मैं बात कर रही है, leopard cat देखो, यहां पर हिमालयाज में है, foot hills में, यह sea turtle आप देख सकते हैं, उडिसा में, यह सारी information आपको scale based map के ओपर मिलेगी, ऐसे काफी सारे maps आपको atlas book में मिलेगी, आगे मैं बात करना चाहूंगा, different types of map, जिसमें एक है, topographic map, अब आप सोच र सारे rivers हैं, यह हिमालयन रेंगी से पहाड है, अलग-अलग color अलग-अलग चीज़े show करता है, यह topographic map हो गया, आगे दूसरा है climatic map, climatic map में आपको अलग-अलग जगा के climate, temperature, rainfall, wind, यह सब आपको दिखाए देगा, देखो यहां पर यह hot area, ठेक है, यह composite area, यह काफी cold area, यह warm and humid area, यहाँ पर आप देख सकते हैं, हवा की दिखाए दिखाए दिखारी है, कहां से कहां, कौन सी तारीक में कैसी हवाई होती है, so यह climate को दर्शाता हुवा map है, climatic map, आगे आ रहा है astronomical map, जो आपको सिर्फ और सिर्फ तारों के बारे में, planets के बारे में, sun की position के बारे में, ज आजकल तो ऐसी application आ गई है, जिसमें यह पूरा का पूरा map आप mobile में देख सकते हैं, interesting है कभी देखना, so type B में आता है हमारा cultural maps, यह क्या है, यह एक ऐसा map है, that outlines man made details, which is called cultural maps, आप देख सकते हैं, आपर अलग-अलग culture पूरा दिखाया गया map में, कहों से state में, कहों से culture चल रह कौन से state में कैसे culture है, कैसे roads है, क्या-क्या सुविदा है, कौन से festival है, कौन सी farming होती है, यह सब आप map के ओपर दिखा सकते हैं, जिसे कहते है cultural maps, आगे आता है political map, another type of map, cultural maps के अंदर, यह cultural map के अंदर है political map, जिसमें आपको map के अंदर country, local administration, यह सब चीशे दिखाई जाएगे, आप देख सकते हैं, यहाँ पर सारे states और capitals दिखाएगे हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह इंदिन प्रोलिकल maps हैं, यह दोनों के दोनों map, आपको example के तोर के मैंने रखे हुए हैं, आगे second type हो रहा है हमारा industrial, जो सिर्फ industries के बारे में जान कर देगा, जैसे मैने यह या study कीजिए, historical map जो history के बारे में दिखाएगा कि इंडिया map कैसा था, तो ऐसा था वही, कितना old map देखो, पुरा पाकिस्तान, वाकिस्तान, आप तोरा सा पार्ट इंडिया में, हाँ, सो यह तीन maps मेने लिए हैं, आपको दिखाने के लिए, यह 1751 का इंडिया map है, पी of post of Indian इंडिया तो कितनी बड़ी territory यार, देखो देखो पुरा पाकिस्तान आमारे में दर आ गया, यह भी एक मज़ेदार maps है, historical maps जादा देखने को आज कल मिलते नहीं है, music में जादा होते हैं, सो यह तो हो गए, इसके अलबाभी और दो तरह के maps हैं, और यह पूरे के पूरे map ह होते scale-based, scale-based क्या होता है, generally scale-based map होते हैं, less than 1 cm to 15 km, इसका मतलब है कि आप एक paper के 1 cm के area में, original earth का 50 km area आपको cover करना है, यहाँ पर उसे हम कहेंगे large scale map, यह map में हम 1 cm को equal करते हैं, 50 km का real distance of the earth, इसके बाद large scale maps हमें जादा details दिखाता है, जैसे district, city, village, map, सब कुछ large scale का example है, क्योंकि पूरे world का map है, वो तो small scale पे आगया ना, क्योंकि पूरे world को एक paper में दिखाना, और सिर्फ आपके village को दिखाना village को अगर आप खली दिखाऊगे, तो कितने सारे details आपको देखने को मिलेगी, same way small scale map है, वो large area earth का दिखाएगा, जैसे map of the different countries, continent, world map, country map, atlas, यह सब small scale है, because इसमें छोटी छोटी चीज़ आपको भारत काफी छोटा दिखाएदेगा world map में, और खाली Indian map हो का large scale वाला, तो कित आईए, इसके अलावा आगे हम बात करने वाले है, एक activity है, क्या है, अच्छा, बहुत important activity है, क्योंकि आप जो school में जाते हो, school में, शायद आपकी school में हो के नहीं मुझे नहीं पता है, पर आपकी school में कौन से-कौन से maps है, जैसे मैं यहाँ पर random लिख रहा हूँ कि में मैप इंडिया का है, गुजरात का है, क्योंकि वरुद्रा में रहता हूँ तो वरुद्रा का है, वर्ल्ड मैप है, और हिस्टोरिकल मैप है, और यहाँ उसके के अंदर क्या दिखाया गया है, वो details में नहीं लिख रहा हूँ, काफी सा details ने छोटीन जगा में आएगा में भी नि मैप है, जोग्रोफिकल मैप है, कैसा मैप है, तो यह हो गया गुजरात का पॉलिटिकल मैप, इसके बाद यह है, इंडिया का पॉलिटिकल मैप, जिसमें स्टेट्स और युनिन टेरिटरिस को दिखाया गया है, आप देख सकते हैं आप, इसके बाद यह एक मैप है, स्केल बेज मैप क्योंकि अपने इसाफ से जो इन्फरमेशन दिखा नहीं है आप देख सकते हैं आप अलग-अलग रिवर्स हैं राइट अलग-अलग लैंड कितने इने कौन से माउंटें डेज कि यहां पर है अपनी जरुद की सबसे मैप को डिजाइन किया गया है यह है पूरे वर्ल्ड का मैप यह एक पेपर में सावा देना मतलब वरी स्मॉल स्केल होता है यहां पर यह सारे मैप हमने स्टरी कर लिया आप इंडिया में थ्री मैपिंग इंसिटूट है जहां मैप को स्टडी किया जाता है बनाया जाता है सबसे नंबर वन पर है नेशनल एट्लास एंड थिमेटिक मैपिंग और्गनाईशन यह है कलकता में है इनका सिंबॉल इनका लोगो देख सकते हैं इनकी स्टाफ है थिमेटि मैप यूज़ करते हैं और मैप को ड्रॉ करते हैं सेटलेट की मदद से यह भी उनका एक ब्रांच है जिसकी फोटोग्राफ आपको दिखा रहा हूं है थार्ड नंबर पे हैं सर्वे अफ इंडिया यह और इंडियाशन देहरा दून में है इस अलाउस फोर क्रिएटिं मैप मैप सब्सक्राइब करने वाली अगर को इंसिट्विशन है तो वो यह सरवे ऑफ इंडिया यह आपकी एसस की बूप में जो मैप सेना उसकी बात कर रहा है अभी हम बात करने वाले हैं इसके बाद मैप के कुछ पार्ट्स होते हैं जिसे हम कहते हैं कॉम्पोनेंट्स जिसक इन है सकेल थर्ड है कंवेंशनल साइन सो शुरू करते सबसे बिले डारिक्शन निया परेमेन नीचे भुड़ुद्रा का डिस्ट्रिक का मैप लिया है जनरली वेन यो आप्जर्व देमेप यू सी दर साइन इडिकेट्स अनौट डारिक्शन आपके मैप के अंदर एक कर लेनी है अपने हिसाब से इफ यहाँ नॉलेज ओफ नॉर्थ डियरेक्शन तो आप इजी ली बाकि सारी डियरेक्शन को सोच कर बता सकते हैं डिसाइड कर सकते हैं अगर मैं आपको एक चीज बताऊं यह वाला फोटो आपने देखा होगा इसमें लिखा है इसके लिए मैं आपको वीडियो दिखाना चाहता हूँ देखे तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप सन को फेस करें मतब सन जहां से निकल रहा है वो इस्ट डियरेक्शन है जहां सन सेट होने वाला है तो आपके पीछे की साइड वैस्ट हो जाएगी आपकी लेफ्ट वाले हैं सब्सक्राफ देख रहे हैं इसके अंदर कुछ डियरेक्शन इसली मेजर फॉर डियरेक्शन से नौर्थ एस्ट साउथ एंड वेस्ट उसके अलावा और चार नाम दिये उसको भी समझ ना पड़ेगा ना एक्शली में यह फॉर डैरेक्शन के अलावा जो एक्स्ट्रा डै सेकट हें साउथीस्ट जिसे हम कहते हैं अगनेया। उसके बाद हें साउथवेश्ट जिसे कहते हैं नहेरुतय। और से यह यह खानवेयक। छारो की चारो कारू काडिनल डारेक्षन हैं, जिसको मैंने एक इंग्लिश takiego सिरकारो किरिषान आयन। Any of the place can be found out of the map with the help of direction आप map पे direction की मदद से और intermediate direction की मदद से कोई भी जगा को find out कर सकते हैं काफी important है यह directions ओ आपके लिए तो यह काम की चीज़ आ गई है यह एक drawing है village का मैंने book में से लिया एक सो clear नहीं है इसमें काफी साली चीज़ा drawing की गई है हमको साली बताना है कि वो actually में है कौन से दिशा में यहाँ पर north direction का symbol लगा दिया लिया है सबसे पहला question है हमारा temple temple कौन सी direction में है center से counting करो तो yes यह रहा temple और center में अगर मैं खड़ा हूँ center से देखने जाओं तो हमारा temple हो जाता है east side में सो यहाँ पर हम बात करने वाले direction of well from the post well मतलब कुआ यह रहा well कहां से देखना हमे well from the post office post office यह रही यहां से हमें उस तरफ जाना है तो यह हो गया totally west direction में इसके बाद जो third number पर है जिसको हमें water tank से direction of water tank from water tank कहां पर यह रही और pond कहां पर यह रही और pond कहां पर यह रही और pond से water tank east direction में आ तो हमें लिखना है east इसके बाद लास्ट वाला direction of post office from the farm farm कहां पर यह रहा और post office यह रही तो सीधा आपको आना पड़ेगा south east में east और थोड़ा नीचे south में इस तरीके साब को यह answer से लितने थे interesting information है बचो यहाँ पर compass के बारे में हो का यह अंतरा बोलते हैं जिससे compass एक ऐसा device है जो develop किया दा on the basis of properties of magnet इसमें जो needle है यह magnetic needle है there is a magnetic needle on the axis that can move freely inside the compass मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा आपको समझ में आ जाएंगा इस वीडियो में आप देख सकते हैं actually यह compass में जो north और south direction होती है यह needle में mark की गई होती है और वो fixed position पर ही रहते हैं वो कभी नहीं हिलती है और यह ship में, steamer में, submarine में, aircraft में direction को find out करने के लिए user जैसे सोचो, रेगिस्तान में आप खो चुके होता आपको कौनसी direction में जाना है वो नहीं पता है तो आप इसकी मदद से आप डूंड सकते हैं direction और उस जगा से बाहर निकल सकते हैं मैं बात करने वाला था एक और component के बारे में उसे कहते है scale सो scale क्या है मैं आपको पतना चाहूँगा यह दो maps ध्यान से दिखो इसके scale आप देख सकते हैं यहाँ पर 1 inch में 1 mile का distance और यहाँ पर 1 inch में 200 miles का distance दिखाया गया है अब यह काफी clear दिख रहा है और यह clear नहीं दिख रहा है So distance between any two places on the earth and the distance between two locations on the map Really में वो distance कितना दूर है और map में हम कितना नस्दीक दिखा रहे है उसी को हम कहते है scale तो हम decide करेंगे हम कितना scale का map बनाएंगे Generally one centimeter to hundred kilometer का मतलब होता है कि एक centimeter map के अंदर हमें reach लिमी 100 kilometer distance of the earth दिखाना पड़ेगा Distance can be found using the thread in the scale Scale और Thread के मतलब से आप find out कर सकते हैं कौन से map में कितना distance दिखाया गया है Generally map में लिखाया जाता है नीचे कि ये कितना scale के उपर बनाया गया है आगे मैं बात करना हो चाहूंगा ये दो pages के बारे में जिसमें कुछ sign symbols हैं जो map के अंदर use होते हैं उसे हम कहते conventional sign The students आपने काफी सारे signs observe कियोंगे जब school से घर आते हो तो रास्ते में ये plus वाला sign जिसे hospital के यूज करते हैं ये black वाला sign पेट्रोल पंप के लिए यूज करते हैं और ये वाला sign है do not horn horn मत बजाए ये उसके लिए यूज करते हैं वैसे ही काफी सारे various physical and cultural details हम map पे शो करते हैं कुछ signs की मदद से sign मतलब symbol की मदद से which are called conventional sign definite alphabet, shadow light, color, pictures, lines ये सब use होता है to show the conventional sign in the map physical or cultural details अब easily बता सकते हैं with the help of this conventional sign conventional signs of map are in a simple and universally accepted language ये language पुरे worldwide accepted है तो सारे maps में ये symbol का use होता है ताकि easily आप उसको समझ सको actually में internationally agreement हुआ है sign और symbol के उपर कौन सी sign use होगी maps के अंदर hope आपको समझ आ गया होगा conventional signs की से कहता है अब आप देख सकते हैं ये आपके book के अंदर में आपको एक इक दिखा देता हूँ नस्दीक से इवर के उपर बनाते हैं इसके लिए वाला पका रोड के लिए ये वाला symbol रेल के लिए ये फाटक लाइट हाउस के लिए ये post office के लिए PO, cultural circuit house के लिए CH, capital of the state के लिए दो ring district का कोई head होता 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 एक circle बड़ा वाला, city के लिए छोटा वाला forest के लिए ये काफी सरे trees के symbol police station हो तो PS post office हो तो PTO post and telegraph office अगर आप और कोई भी जानते हैं तो आप study कर सकते हैं देख सकते हैं इंटरनेट के ओपर आगर आपको ज़्यादा जानकारी लेनी होता हो apart from signs, मतलब ये sign के अलावा और भी काफी सरे physical and cultural details हम शो कर सकते हैं different colors right colors and coropleths physical and cultural details given in the table are shown in the map with the help of colors काफी सारे maps में color use होते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है different colors and coropleths so coropleth एक thematic map होता है जिसमें theme color लेते हैं कि ये country के लिए ये color ये country के लिए वो color है वैसे सिर्फ countries ट्रो करते हैं और color डाल देते हैं ताकि आपको सारे country जे लग लग दिखाई दे अगर आप country के ओपर खाली land दिखानी है land तो उसे के लिए brown color ही use करते हैं water जैसे river और ocean दिखाने के लिए blue color, खेत दिखाने हो vegetation तो green forest के लिए rail के roots और railway tracks तो black road के tracks हो तो red agriculture कुछ दिखाना हो तो yellow इसे colors use होते हैं map के अंदर अब आप कभी भी map पढ़ेंगे तो ये बड़ा होगा आपने chapter समझ में तो आएगा कि इस color का मतलब क्या है जिसके अलावा ये last paragraph है location of India इंडिया एक बहुती बड़ा land है इंडिया actually में earth earth के उपर north east hemisphere में है अगर आप world map देखो अगर आप globe देखो तो आपको समझ में आएगा इंडिया lie करता है south of the continent of Asia सो मैं अगर आप से बात करो इंडिया कहां पर lie करता है हमारे hemisphere में तो hemisphere जो earth है उसके north east में और अगर मैं इश्या के बारे में बात करो तो इश्या के मैप है यहाँ पर हम south में है यह पूरा इश्या का मैप है हम south के अंदर है आगे मैं बात करूँ है हिमालियन mountain range वो north of India में है map के उपर अगर आप देखो यह पूरा north एरिया है इंडिया का यहाँ पर है हिमालियन रेंजिस mountain ranges इसके बाद हम बात करेंगे bay of bengal जो eastern direction में है and arabian sea जो western direction में है मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा map के उपर यह रहा bay of bengal और यह रहा arabian sea यह east में है और यह west में है होब आपको समझ में आ गया होगा so mainland जो इंडिया का area है और आप calculate करने जाओ longitudinal latitude तो यह है 8.4 से लेकर 37.6 north latitude and 68 degree 7 से लेकर 97 degree 25 east longitude तक है और एक important बात है Tropic of Cancer हमारी इंडिया से पास होता है लगभग यह 8 states से होकर जाता है so आज के दिन के बाद करूँ मैं आज की तारीक में इंडिया में total 28 states है 8 union territories है और एक कहने के लिए सिर्फ जैसे दली है वो national capital है ठीक है hope आपको सारी information map के बारे में समझ में आयो होगी जब भी revision करना हो तो वापिस इस chapter को देख लिजेगा so यहाँ पर chapter होता है complete और time आ चुका है वीडियो को like चैनल को subscribe और bell button नवाने का और अपने जितने भी मित्र दोस्त जो भी कहें उसको share करके यह information देने का यह chapter के बारे मिलते हैं next chapter में till then take care good day bye bye झाल झाल